राधे राधे, हरे कृष्णा। कैसे हो आप सभी लोग? आशा करती हूँ आप सभी मंगल में होगे, स्वस्थ होगे, अच्छे होगे। जैसे कि आप सभी लोग भली भांति परिचित हैं कि मेरी एक सीरीज चल रही है जिसमें मैं आप लोगों को बता रही हूँ कि शिवरात्रि पर क्या करें, क्या ना करें। तो इसी सीरीज के तहत जो शिव महापुराण के अनुसार बताया गया है कि शिवलिंग पर ये सात चीजें अवश्य और अवश्य चढ़ानी चाहिए। और अगर ये सात चीजें आपने शिवरात्रि वाले दिन शिवलिंग पर चढ़ा दी तो कहते हैं भोले बाबा की कृपा आप पर हमेशा बनी रहती है, भोले बाबा आप पर प्रसन्न होते हैं और आपकी सभी मनोकामनाएं पूर्ण करते हैं। तो चलिए अधिक विलंब ना करते हुए प्रारंभ करते हैं। नंबर एक और बहुत आवश्यक चीज है वो है अक्षत। अक्षत का अर्थ होता है जिसमें एक भी चावल का दाना खंडित ना हो, मतलब टूटे हुए चावल को अक्षत की श्रेणी में नहीं रखा जाता। एक भी दाना खंडित नहीं होना चाहिए। साबुत चावल को अक्षत की श्रेणी में रखा जाता है। पका हुआ चावल नहीं होता। किसी ने मुझे मैसेज किया कर दीदी पका हुआ चावल नहीं, कच्चे चावल को अक्षत कहा जाता है। अक्षत का अर्थ होता है ऐसी वस्तु जिसका कभी क्षय ना हो। कहते नहीं अक्षय तृतीया, अर्थात अक्षय तृतीया पे जो भी चीज करते हैं उसका कभी क्षय नहीं होता है, कभी वो समाप्त नहीं होती। ठीक, अक्षत आपका, अक्षत का जो संबंध होता है, चावलों का जो संबंध होता है वो सीधा ही सीधा चंद्र देवता से संबंधित होता है। अगर आपको मानसिक बीमारी है, अगर आप मानसिक समस्या से जूझ रहे हैं तो आप शिवलिंग पर अक्षत जरूर चढ़ाइए और उस अक्षत पर अगर आप थोड़ी सी हल्दी या फिर रोली मिलाकर शिवलिंग पर अर्पित करेंगे तो भगवान भोले बाबा की कृपा आप पर सदैव और सदैव बनी रहेगी। ऐसा भी बोला जाता है कि भगवान के शीश पे चांद चंद्रमा विराजमान है और अगर आप अक्षत चढ़ाते हैं तो जो आपका चंद्र ग्रह है वो बहुत शुभ फल आपको देने लग जाता है और आपके धन व्यापार कार्य में प्रगति होनी प्रारंभ हो जाती है। नंबर दूसरी चीज जो बहुत ज्यादा जरूरी है लेकिन शायद आप लोगों को नहीं पता होगा, वो है शहद। शहद शिवलिंग पर चढ़ाना बहुत ज्यादा आवश्यक है। अगर आप लगातार बीमार रह रहे हो या फिर आपके परिवार में कोई ऐसा जना है जो लगातार नॉन स्टॉप बीमार है, जिनको कभी भी फोन करो भैया मैं बीमार हूं, तो मेरी एक एडवाइस है उन तक ये वीडियो जरूर पहुंचा दीजिएगा कि आप शिवलिंग पर आने वाली शिवरात्रि पर शिवलिंग पर प्लीज और प्लीज कृपया कर कर किसी तरीके से शहद जरूर चढ़ा दीजिए। शिवलिंग पर डायरेक्ट आप शहद चढ़ाइए, आप देखेंगे कि जो आपकी बीमारी है धीरे धीरे रोग आपके खत्म होते। तीसरी और बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट चीज है वो है गन्ने का रस। गन्ने का रस शिवलिंग पर अगर आप चढ़ाते हैं तो आप पे माँ लक्ष्मी की कृपा जरूर बनी होती है। और ऐसे बोलते हैं कि अगर हम गन्ने का रस भगवान की शिवलिंग पर, शिव भगवान की शिवलिंग पर अगर हम गन्ने का रस चढ़ाते हैं तो हमारी आने वाली जो जनरेशन है उनको भी धन की कमी नहीं होती है, हमारे जो रुके हुए काम है वो भी चलते रहते हैं और माँ लक्ष्मी की कृपा हम पर निरंतर बनी रहती है। आगे बढ़ते हैं, आगे है शुद्ध देसी घी। अगर वो गाय का है तो फिर कहना ही क्या है, आप एक चम्मच, दो चम्मच, तीन चम्मच अपनी श्रद्धा के अनुसार थोड़ा सा देसी घी शिवलिंग पर अवश्य चढ़ाइए। कहते हैं जिनका वंश रुक गया है उनकी वंश वृद्धि होती है। कहते हैं संतान की प्राप्ति हेतु आपको शिवलिंग पर अवश्य और अवश्य, केवल अवश्य और अवश्य घी से अभिषेक करना चाहिए। कहा भी जाता है कि अगर आप ज़िंदगी भर आरोग्य रहना चाहते हैं, अगर आप चाहते हो कि आपको कोई भी बीमारी छू कर भी ना जाए तो आप शिवलिंग पर ज़रूर दें। भाँग और धतूरा, शिवलिंग पर आप विभिन्न विभिन्न प्रकार प्रकार के फूल चढ़ाने के बाद, फल चढ़ाने के बाद, इसके बाद भाँग धतूरा शिवलिंग पर अवश्य चढ़ाइए। बोला जाता है कि भाँग धतूरा शिव शिव जी जो भगवान है, उनका प्रिय है, इसलिए भाँग धतूरे को आप शिवलिंग पर अवश्य और अवश्य चढ़ाइए। इससे आपके घर की धन संपदा में वृद्धि मानी जाती है। इतनी सारी चीजें चढ़ाने के बाद बात आती है वस्त्र की। भगवान भोले बाबा को शिवलिंग पर क्या वस्त्र चढ़ाएँ, समझ में नहीं आता। तो आप एक कलावा शिवलिंग पर जरूर अर्पित कीजिए। कभी कभी आपके घर में सत्यनारायण की कथा होती होगी और अगर आप वस्त्र लाना भूल जाते हैं तो पंडित जी क्या करते हैं, कलावे को तोड़ते हैं और कहते हैं वस्त्रम समर्पयामि। तो अर्थात शिवलिंग पर अगर आप कलावा चढ़ाते हो तो ऐसा बोला जाता है कि आपने भगवान शिव को वस्त्र अर्पित करे हैं। बहुत इंपॉर्टेंट बात, अगर आपका दाम्पत्य जीवन सुखी में नहीं है, पति पत्नी की आपस में लड़ाइयाँ हो रही हैं और अगर आप अपने दाम्पत्य जीवन से खुश नहीं हो, अगर आप चाहते हो कि आपका शीघ्र विवाह हो जाए, अगर आपका विवाह नहीं हो रहा है तो माता पार्वती को आप श्रृंगार का, सुहाग का सामान जरूर समर्पित कीजिए। समर्पित करना है सुहाग के सामान में आपको मोस्ट इंपोर्टेंट आपको सिंदूर, आपको बिंदी जरूर समर्पित करनी है, आपको अलता जिसे कहते हैं हम महावर, वो समर्पित जरूर करनी है। आप कोई भी सूट साड़ी भी समर्पित कर सकते हैं, वो आपकी श्रद्धा के ऊपर निर्भर करती है, लेकिन सुहाग का सामान आप माता पार्वती को जरूर समर्पित कीजिए। उस सुहाग के सामान में मेहंदी का भी विशेष और विशेष स्थान दिया जाता है। उसके बाद आती है शिवलिंग पर चढ़ाने वाले बेलपत्र। बेलपत्र को हमेशा शिवलिंग पर उल्टा चढ़ाया जाता है और बेलपत्र भगवान विष्णु को, भगवान विष्णु को भी अत्यधिक प्रिय है, भगवान भोले बाबा को भी अत्यधिक प्रिय है, ब्रह्मा जी को भी अत्यधिक प्रिय है। कहा, कहा जाता है कि तीन, कहते हैं कि जो तीन पत्तों के बेलपत्र होते हैं उस पे भगवान विष्णु, भोले बाबा और ब्रह्मा जी तीनों का समावेश माना जाता है। इन तीनों की शक्तियों से एक चीज बनी थी, वो था बेलपत्र का वृक्ष। ऐसा शिव महापुराण में आता है। और कहते हैं कि जिस बेलपत्र में पांच पत्ते होते हैं, पांच पत्र होते हैं, वो पंच देवता को समर्पित किया जाता है। तो आशा करती हूँ कि आपको मेरी वीडियो अच्छी लगती होगी और आपको ये सीरीज भी अच्छी लग रही होगी जिसमें मैं आपको शिवरात्रि से संबंधित अनेकों बातें बताने जा रही हूँ। अगर आपकी शिवरात्रि से संबंधित कोई भी क्वेश्चन है तो मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए। वीडियो पसंद आती है तो आप अपना यूट्यूब चैनल Hari Bol को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिए। तब तक के लिए मुझे दीजिए इजाजत। राधे राधे, जय श्री कृष्णा, Hari Bol.